गुड मॉर्निंग बच्चे, आज हम लोग नया टॉपिक लेके चले। यह है force on a current carrying conductor placed in the magnetic field. देखिए, इसमें हम लोग जो देखेंगे, जो हमारा पहले का कॉन्सेप्ट है, जो पिछला वीडियो में आप लोग देखे होंगे कि कोई चार्ज है, ठीक है, कोई चार्ज है और वह चार्ज यदि ये क्यू चार्ज है और क्यू चार्ज क्या हो रहा है, मूव कर रहा है। सपोज कीजिए कि ये एक्स के एक्स एक्सिस के along, Q charge X axis के अलोंग मूव कर रहा है और ये आप देखिएगा यहाँ पर ये आपका बी है, magnetic field इस तरह से लग रहा है। तो फोर्स किधर लगेगा, फोर्स किधर लगेगा देखिएगा, इसको यूटिलाइज हम लोग करेंगे किसको, Fleming, Fleming left hand rule. Fleming left hand rule में क्या कहता है कि देखिए, फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल क्या कर रहा है कि ये फोर फिंगर फील्ड को बता रहा है, तो इसको फील्ड के डायरेक्शन में रख दिए। ये सेंट्रल फिंगर करंट को बता रहा है, तो मैंने बताया था कि करंट का डायरेक्शन और पॉजिटिव चार्ज का डायरेक्शन एक होता है, इसलिए यदि ये चार्ज इधर मूव कर रहा है we velocity से, चार्ज यदि मूव कर रहा है तो ये ले लिए, ये direction of the moving of the charge. तो फोर्स किधर लगेगा, ये देखिए फोर्स लगेगा इसके परपेंडिकुलर। यदि हम इसको एक्स कहें, इसको वाई कहें, तो ये जेड के डायरेक्शन में होगा और जेड को हम लोग ऐसे लिखते हैं जेड। देखिए ये हो गया जेड, तो जेड हो गया आपका फोर्स, ठीक। अब यही बात यहाँ पर मैं आपको डिटेल्स करना चाह रहा हूँ। यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ मैंने जो लिया है, यहाँ इसको मैं बताना चाहूँगा सबसे पहले कि यहाँ वी, वी डी, यहाँ मैं लिया हूँ ड्रिफ्ट वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ये देखिए वी डी का डायरेक्शन इधर है। उसके बाद बी जो है, हाँ ये इसको ध्यान दीजिएगा, ये किधर है, अलोंग एक्स डैश एक्सिस। इसको एक्स डैश एक्सिस क्या है, एक्सिस कहने में और अच्छा होगा। उसके बाद बी जो है ये magnetic field है। Magnetic field किधर लग रहा है, magnetic field जो एक्ट कर रहा है तो वह magnetic field एक्ट कर रहा है अलोंग वाई एक्सिस। देखिए वाई एक्सिस, अब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट जो होगा तो फोर्स किधर होगा इसको देखिएगा। तो फोर्स यदि हम देखें थोड़ा देर के लिए तो इलेक्ट्रॉन का फोर्स अभी मैं नहीं बताना, बताऊंगा, पहले ये लिख लेता हूँ। एफ जो है that is force on the, force on the क्या, ये मैं लिख रहा हूँ force on the current carrying conductor. ध्यान दीजिएगा, मैं लिख रहा हूँ करंट कैरिंग conductor, ठीक है, ये मैं लिया। अभी इतना चीज़ मैं इंफॉर्मेशन के तौर पर लिया, यहाँ आप लिख सकते हैं सपोज, सपोज करके ये सारा इंफॉर्मेशन मैंने लिख दिया, ठीक है। उसके बाद आई जो है दिस इज योर करंट, ठीक है, current flowing, flowing in X axis, flowing along X axis हो गया। तो ये फ्लोइंग अलोंग एक्स एक्सिस, तो I L क्या होगा आपका, I L हो जाएगा this is your current element, जैसा कि हम लोगों ने बायोट सावर्ट लॉ में सीखा था, this is your current element. तो इतना इन्फॉर्मेशन आपका है प्रायर इन्फॉर्मेशन। अब इस प्रायर इन्फॉर्मेशन को ध्यान में रखते हुए हम लोग यहाँ नोटेशन लेंगे। देखिए यहाँ मैं सबसे पहले ये जो कह रहा हूँ, यहाँ पर क्या होगा कि फोर्स ऑन, फोर्स ऑन क्या चार्ज यदि लेता हूँ, force on charge, charge Q यदि ये लेता हूँ तो ये क्या होगा, आप जानते हैं कि ये हो गया Q V, Q V cross B, ठीक है, यह हो गया क्यू भी क्रॉस बी, ये आपका हो गया फोर्स ऑन चार्ज क्यू। अब इसके बाद आपको, उसके बाद आपको क्या करना है कि ये इसका आप देखिए डायरेक्शन किधर होगा, तो फिर से मैं बता दूं, ये आपका हो गया किधर, फोर फिंगर फील्ड को बताएगा, फील्ड में दे दिए, सेंट्रल फिंगर करंट या पॉजिटिव चार्ज को बताएगा, ये दे दिए, और ये थंब क्या बताएगा, तब ये फोर्स को बताएगा, तो फोर्स का डायरेक्शन ये हो गया। अब देखिए यदि यहाँ पर इसके बदले हम करंट लेते, करंट, ये जो करंट लेते तो भी वही होता, लेकिन इस क्यू के बदले हम लोग यहाँ ले कि ये आपका माइनस ई है, ठीक है, ये minus E that is electron, electron पर चार्ज क्या होता है, निगेटिव। अब ये क्या हुआ आपका, ये इलेक्ट्रॉन का जब फ्लो हम लोग लेंगे तो ये ऐसे मुड़ जाएगा। फील्ड जो है अपने डायरेक्शन में, वाई के प्लेन, वाई एक्सिस में है, ठीक है, और ये, ये जो है इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट जो है वह निगेटिव एक्स हो गया या एक्स डैश कहते हैं। अब यहाँ क्या होगा, फोर्स का डायरेक्शन बदल जाएगा, ध्यान दीजिएगा, ये फोर्स का डायरेक्शन बदल जाएगा। ये मैं डायरेक्शन की बात कर रहा हूँ, मैग्नीट्यूड में तो बात अभी हो ही जाएगी। अब देखिए सिर्फ डायरेक्शन बदलता है, मैग्नीट्यूड से कोई यहाँ पर अंतर नहीं आएगा। यहाँ देखिए ये ले लिए, अब यहाँ पर फिर इंफॉर्मेशन कुछ है, एन हम लोग ले लें, एक पहले एक चीज़ मैं लेता हूँ, फोर्स ऑन क्यू है, अब force on electron, force on electron यदि लेते हैं तो force on electron, electron single electron है, तो फोर्स ऑन इलेक्ट्रॉन देखिए यहाँ क्या होगा, माइनस ई, ये वी डी हम लोगों ने लिया क्रॉस बी, ये आपका हो गया force on electron, single electron का हो गया। अब देखिए ये सारी बातें आपके सामने हो रही है। अब यहाँ पर हम लोग एक और चीज़ लेते हैं, और क्या लेंगे तो और यहाँ लेते हैं कि एन इंफॉर्मेशन, ये इंफॉर्मेशन है, N number of electrons, number of electron per unit volume in a conductor हो गया। अब यूनिट वॉल्यूम में इतना हो गया। यदि हम ये कहें कि उसका ए जो है that is area of cross section, area of cross section है, एल के हैं लेंथ ऑफ द कंडक्टर है, लेंथ ऑफ द कंडक्टर है, ठीक है, और ई जो है वह इलेक्ट्रॉनिक चार्ज है, जैसा कि अभी हम लोगों ने लिया। तब ये क्या होगा, अब किसी कंडक्टर से, किसी कंडक्टर में टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितना होगा, ये सिंगल इलेक्ट्रॉन था, अब टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या होगा, देखिए टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या होगा, तो सबसे पहले यहाँ एन ले लीजिए इंटू वॉल्यूम, Volume of the conductor, volume of the conductor into ये इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनिक चार्ज, तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आ जाएगा आपको। तो यहाँ क्या हो गया, एन, वॉल्यूम क्या होगा, देखिए यहाँ वॉल्यूम यदि लेंगे तो ये है, ये इसको ऐसे पतला में मैं लिया, इसको ऐसे भी ले सकते थे, ये आपका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन हो गया, A area of cross section, A इसका लेंथ हो गया, ठीक है। तो यहाँ क्या होगा, एन ए एल हो गया, और फिर यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक चार्ज ई हो गया। तो देखिए ये टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। तो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हम यहाँ ले सकते हैं, तो यहाँ हम लोगों ने इसके बदले यहाँ दे सकते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा जगह यहाँ मैं बना रहा हूँ, ठीक है, यह पहले ही आपको इन्फॉर्म किया जा चुका है, आपको पता है, इसलिए अब देखिए यहाँ मैं लिखूँगा। अब यहाँ लिखिए force on, force on conductor, force on conductor, ठीक है, या फोर्स ऑन कंडक्टर अब हो गया। यहाँ पहले था force on electron, N electron यहाँ दे सकते हैं, दे दीजिए एन इलेक्ट्रॉन, कोई बात नहीं। अब यहाँ फोर्स ऑन कंडक्टर मतलब कंडक्टर में जितना इलेक्ट्रॉन है, तो कंडक्टर में इलेक्ट्रॉन जो है, अब ये क्या हुआ, इसके बदले यहाँ क्या हो गया, यहाँ ऐड हो जाएगा N E A, N E A, N E A L दे सकते हैं। ये एक इलेक्ट्रॉन के बदले यहाँ आ गया इतना इलेक्ट्रॉन्स, ये इलेक्ट्रॉन हो गया। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ हम लोग लेंगे वी डी क्रॉस बी हो गया। अब फिर देखिए यहाँ एक और बात है, यहाँ आएगी, क्या आती है इसको देखेंगे। अब यहाँ पर हम एक चीज़ पहले से जानते थे, वह क्या था कि I इक्वल्स हम जानते थे N E A V D होता है, I equals N E A V D. देखिए थोड़ा सा हम लोग संभल के काम करेंगे जिससे कंफ्यूजन नहीं हो। N E A V D, ये वी डी आपका है। अब ये वी डी जो है N E A V D होता था, लेकिन अब हमें थोड़ा सा परिवर्तन करना है। यहाँ एल ले लिए और यहाँ भी एल ले लिए, एल और एल से मल्टीप्लाई कर दिए, हो गया। तो देखिए यहाँ तो डायरेक्शन है, ये बी डी का डायरेक्शन, इलेक्ट्रॉन का डायरेक्शन इधर है, लेकिन ये जैसे ही करंट होगा तो करंट का डायरेक्शन बदल जाएगा, ये करंट का डायरेक्शन इधर हो जाएगा। इसलिए अब ये देखिए यहाँ पर ये मैं डायरेक्शन देना चाह रहा था, तो ये देखिए ये, ये आपके सामने है, ठीक है। मैग्नीट्यूड की यदि हम बात करते हैं तो ये दोनों मैग्नीट्यूड के रूप में ये हम दोनों का काम कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर इसके बदले N E A B D L के बदले हम लोग I L लिख सकते हैं। तो देखिए पहले ये इधर था, अब इधर हो गया करंट के डायरेक्शन में। अब ये जब आ गया आया तो अब ये क्या हुआ, आई, ये पूरे के लिए एन देखिए यहाँ है ई ए एन ई ए, फिर है बी डी, बी डी यहाँ आ गया, एल अंदर चला गया, एल क्रॉस बी ये आ गया इसके बदले, ठीक है। इसके बदले अब हम लोग थोड़ा सा इसको मिटा दें, इसको पहले हम लोग लिखे थे, ठीक है। अब ये यहाँ पर ये लिख दिए I L cross B, ठीक है। इसको ऐसे लेंगे तो अब ये क्या हो गया, B I L sine theta, B I L sine theta, ठीक है। ये B I L sine theta हम लोगों ने लिया। तो अब ये जो आपको है फोर्स ऑन conductor, तो ये आपको एफ से डिनोट करते हैं, तो ये आपका बन गया एक नया रिलेशन। क्लियर है? यहाँ पर मैं कोरिलेट किया थोड़ा, उस कोरिलेशन को आपको समझना होगा। इसके बाद देखिए तो पहले जो था, पहले यह किधर था, इलेक्ट्रॉन के कारण फोर्स जो था वह डायरेक्शन अलग था, अब करंट के कारण फोर्स बदल गया। अब यदि फोर्स देखेंगे तो वही जो पॉजिटिव चार्ज का था वही इसका भी होगा। देखिए ये हो गया आपका magnetic field, ये हो गया करंट, और ये हो गया फिर क्या, फोर्स। तो force on current carrying element ये हो गया। क्लियर है? तो ये आपका डायरेक्शन भी पता हो गया। अब यहाँ देखिए ये मैक्सिमम कब होगा, इसको देखिए, फोर्स will be maximum और मिनिमम। ये कौन कंडीशन होगा, ये कंडीशन को देखिए, कंडीशन यदि कंडीशन नंबर वन फॉलो करेगा क्या, इफ, इफ ये देखिए theta sine theta equals zero, ठीक है, कंडीशन वन यहाँ पर ऐसे लिख लें और आसान होगा। Condition one theta equal zero, theta equal zero और वन एटी क्या होगा, फोर्स मिनिमम होगा, फोर्स मिनिमम हो गया। अब यहाँ पर देखिए यह कैसा होगा, F equals B I L sine, ठीक है, साइन जीरो, ये हो गया जीरो, फोर्स हो गया मिनिमम। बी फिर ये कब लिए, थीटा इक्वल जीरो। अब यहाँ पर लेंगे B I L sine one eighty, ये भी zero, that is theta equal to one eighty हो गया। अब मैक्सिमम का कंडीशन नंबर टू, हाँ इसको यह कब होगा, ये थीटा इक्वल्स जीरो या वन एटी कब हुआ, तो देखिए थीटा मैं पहले ही बताया था, ये एंगल किसके किसके बीच था, हम लोग जो इससे पहले वीडियो में लिए थे, तो वीडियो में जो लिए थे उसको आप गौर कीजिएगा कि एक्स वाई प्लेन वहाँ भी मैं लिया था, यहाँ भी एक्स वाई प्लेन लिया हो, तो यहाँ ये जो भी हम लोग लिए, ये भी आपको पैरेलल है, लेकिन ये एंगल जो है वो एंगल किसके किसके भी और ये वेलोसिटी जो है, velocity of the charge with the किसके किसके with the magnetic field, theta है ये वेलोसिटी ऑफ द चार्ज या current element and B, theta किसके किसके बीच है, तो जान लीजिए theta angle between, angle between current element and B, ठीक, या यदि चार्ज है तो क्या होगा, angle between, angle between moving charge, moving charge and B, moving charge, current element या मूविंग चार्ज, जिसको आप ये मूविंग चार्ज का जो डायरेक्शन होगा ये भी का, बी एंड बी, देखिए मूविंग चार्ज का बी एंड बी, ये दोनों का, दोनों कंडीशन में यहाँ आपको बताया। अब यहाँ सेकंड कंडीशन, सेकंड, ये कंडीशन सेकंड किसका है, तो देखिए ये, ये आपको मैक्सिमा का है। तो मैक्सिमा कब होगा, तो थीटा इक्वल्स 90 यदि होता है तो वह मैक्सिमा होगा। अब देखिए ये कंडीशन चार्ज का या करंट का, चार्ज और करंट यहाँ पर देखिए ये 90 डिग्री है, तो थीटा इक्वल्स 90, तो एफ इक्वल्स क्या हो गया, B I L sine 90, that is B I L. ये हो गया आपको मैक्सिमा, ये मैक्स हो गया, ठीक। तो ये कब होगा, when current element is perpendicular to the magnetic field, ठीक। तो दो बातें यहाँ हमारे सामने आया। एक बात और जानिए, ये तो इधर ऐसे फोर्स है, इसको थोड़ा सा घुमाइए। यह यदि ऐसा हो जैसे कोई ऊपर से नीचे गिर रहा हो, है ना, कुछ ऐसा हो, तब क्या होगा, कोई वायर है यहाँ पर, हम डायरेक्शन के बारे में मैं बता दिया, डायरेक्शन जो लेंगे तब आगे बढ़ेंगे, देखिए तब न्यूमेरिकल पर जाएंगे तब बताएंगे, ठीक है। Direction of force, direction of force यहाँ क्या होगा, by using Fleming, Fleming left hand rule, left hand rule, Fleming left hand rule. Fleming left hand rule क्या है, if four finger, central finger and thumb of left hand, of left hand stretched, stretched mutually perpendicular, mutually perpendicular, mutually perpendicular, four finger directed towards, directed towards magnetic field, central finger, central finger directed towards current element, then, then thumb will indicate, thumb will indicate the direction of force, direction of force. हो गया। तो ये बातें आपके सामने हैं। अब आगे देखते हैं, मैं, मेरा जो कहना था उस पर मैं बात कर रहा हूँ। देखिए क्वेश्चन के थ्रू मैं कहूँगा ज़्यादा अच्छा होगा, इस बहाने एक क्वेश्चन भी हो जाएगा। देखिए, a horizontal wire point one metre long, horizontal wire है, सपोज कीजिए ये हॉरिजॉन्टल वायर है और ये हॉरिजॉन्टल वायर है point one metre long, carries a current of five ampere, five ampere current ये कैरी कर रहा है। Find the magnitude and direction of the magnetic field, magnitude and direction of magnetic field which can support the weight of wire assuming that is mass 3 into ten power minus three K G per meter, K G per meter. ध्यान दीजिए, अब ये क्या कर रहा है कि which can support the weight of wire. Clear है? तो यहाँ पर ये कह रहा है, उसको ध्यान दीजिए कि a horizontal wire carries a current of five ampere, five ampere इन्होंने करंट कैरी किया, लेंथ दिया हुआ है आपको, लेंथ यहाँ दे दिया पॉइंट वन मीटर, आई दे दिया <coughs> फाइव एम्पियर, आई आपको फाइव आम्पियर दे दिया है। उसके बाद आपको कह रहा है find magnitude and direction of magnetic field. Magnetic field का मैग्नी magnetic field का दोनों चीज़ जानना है, मैग्नीट्यूड भी जानना है और डायरेक्शन भी जानना है। और इसमें कह रहा है कि which can support the weight of wire, ये जो वायर होगा इसके वायर के वेट को वह क्या करे, वह सपोर्ट करे, वह सपोर्ट करे। जबकि यहाँ इसका दिया हुआ है मास, मास दिया हुआ है, वह क्या है मास, तो देखिए ये मास है point three, point three into ten to the power minus three K G per metre, ten to the power minus three, ध्यान दीजिएगा ये। अब यहाँ पर यदि इस तरह से है तो फोर्स कैसे होगा, magnetic field कैसे होगा, यहीं पर देखिए ये है, ये है, इसको हम दूसरे तरह से कर सकते हैं, क्या इसको घुमा दें, घुमा दें, एक्स वाई जो है वह इस तरह से आ जाए हॉरिजेंटल, जैसे यहाँ हॉरिजेंटल हमने ले लिया। सपोज कीजिए कि यहाँ पर ये बी हमारा ये है, तो एफ हमारा क्या होगा, ये हो जाएगा एफ, ध्यान दीजिए, ठीक है, ये हो जाएगा। यहाँ देखिए नया मैं बनाया, अब कैसे होगा थोड़ा सा इसको देखिए, ये आपको करंट, ठीक है, ये करंट है, करंट को पहले सेट किया मैंने, करंट के डायरेक्शन को सेट किया, करंट के डायरेक्शन को सेट करने के बाद फील्ड के डायरेक्शन को भी सेट किया, ठीक है, फील्ड के देखिए यहाँ फील्ड के डायरेक्शन को सेट किया है ना, ये करंट है, ये करंट, सोचिए यहाँ पर एक करंट है, एक दूसरा ये फील्ड है, फील्ड चूँकि वह दिया नहीं है, ये आपको निकालना है, और ये फोर्स है, ये फोर्स क्या कर रहा है कि यह इस तरह से उसको बैलेंस कर रहा है। तो ये बैलेंस कर रहा है, ये आपको ध्यान देना होगा कि ये बैलेंस कर रहा है। तो बैलेंस कर रहा है तो दो बातें हो सकती है कि ये फोर्स इधर है तो magnetic field का डायरेक्शन क्या ये इधर ही होगा या ऐसे भी हो सकता है।
है ना, दोनों हॉरिजेंटल है, ध्यान दीजिएगा। ये एक ऐसे हो सकता है, है ना, ये कैसे हो गया, ये इनवर्ड है, दूसरा ये ऐसे हो सकता है। तो हम यहाँ ये मान रहे हैं कि ये करंट या ये का डायरेक्शन जो है वह एक्स के प्लेन में, यहाँ पर ये ले लिया। अब यहाँ पर जब लिया तब अब देखिए यह कैसे हो सकता है, यहाँ निकालना कैसे कैसे संभव है। तो देखिए एफ इक्वल्स हो गया आपका, एफ इक्वल्स क्या, B I L, F equals B I L हो गया, है ना। और यहाँ पर एफ इक्वल्स, एफ इक्वल्स एक होता है एम जी। दो बातें, ये एम जी को ये बैलेंस करेगा और एम जी जो है मास पर यूनिट लेंथ दिया हुआ, देखिए मास पर यूनिट लेंथ, तो मास जो है पर यूनिट लेंथ है, तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, तो एम जी नहीं लिख के यहाँ एल से मल्टीप्लाई करेंगे, तो यूनिट लेंथ नहीं होकर के एल लेंथ का हो गया मास, है ना। मास में एल लेंथ से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एल लेंथ का मास हो गया, उसको जी से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो गया। आप इसको देखिएगा, this is weight of wire, ठीक है। और ये जो है ये हो गया आपको, ये हो गया मैग्नेटिक फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स। अब ये एक दूसरे को सपोर्ट कर रहा है, इट मीन्स क्या है कि ये मैग्नेटिक फोर्स जो है वेट ऑफ द वायर है। तो इस दोनों को देखिए ये क्या हो जाएगा, बी आई एल दे तो बी वैल्यू नहीं पता, आई फाइव है, एल आप दे सकते हैं, एल नहीं भी दे सकते हैं। यहाँ पर M L G, L L cancel हो जाएगा। अब एम आपको पता है, एल एल कैंसिल हो गया, आपको एम पता है, इसलिए बी इक्वल्स हो गया एम, एम आपका कितना है point three into ten to the power minus three into nine point eight by, by five, ये आ गया। अब इसको आपको ये तरीका है, टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, टेन हो जाएगा, टेन हो जाएगा, टेन हो जाएगा। तो अब क्या होगा, देखिए पॉइंट यहाँ पर इसको हम कर सकते हैं क्या, तीन दूना छः, छः हो गया, छः अठारह अड़तालीस, चार और छः नंबर चौवन, चार अट्ठावन, five eight eight, five eight eight हम लोगों को हो गया है। अब डेसिमल देखें क-, कितना होगा, ये दोनों यदि करेंगे, इस दोनों को करने के बाद ये हमारे पास होगा इतना पर डेसिमल, ठीक है, into ten to the power, ये टेन ऊपर चला जाएगा तो माइनस फोर हो जाएगा, ten to the power minus four, ये टेन ऊपर जाएगा, तो इतना टेस्ला इसका मैग्नीट्यूड हो गया। तो बी का मैग्नीट्यूड आपको पता चल गया, एक बात बी का मैग्नीट्यूड आपको पता चल गया। अब बी का जब मैग्नीट्यूड पता चल जाएगा, अब डायरेक्शन आप निकाल सकते हैं। डायरेक्शन, डायरेक्शन क्या होगा, देखिए मैं क्या बता रहा हूँ कि फील्ड जो है वह फील्ड हम, ये फोर्स को हम अपवर्ड लिए, तो अपवर्ड लिए तो देखिए ये करंट, ठीक है, ध्यान दीजिए, सबसे पहले हम करंट को सेट कर दिए। करंट को सेट करने के बाद अब देखिए ये फोर्स हमको क्या होना चाहिए, ऐसे, तो देखिए ये कर दिए, ये, ये आपका फोर्स यदि हम करना चाहते हैं तो देखिए यह कैसे कैसे, ये हो गया आपको एक्स, एक्स प्लेन हो गया, ये आपका क्या हो गया, ये, ये आपका जेड प्लेन हो गया जो बी बता रहा है, तो ये वाई प्लेन है। यहाँ देखिए एक्स प्लेन, जेड प्लेन और ये आपको ये फोर्स का अपवर्ड फोर्स। इसका मतलब ये MAGNETIC FIELD का जो डायरेक्शन होगा वह क्या होगा, इस प्लेन के, ये बोर्ड के इनवर्ड होगा। इसलिए यहाँ हम लिख सकते हैं कि MAGNETIC FIELD का डायरेक्शन होगा यहाँ इनवर्ड, ठीक है। तो ये हो गया एक। अब देखिए, और ये तो मैं इसका कर दिया। अब दूसरी बात है मैं आपको करने जा रहा हूँ कि एक conductor of length 20 C M, conductor का लेंथ जो है वह कितना है, वह 20 सी एम है। CM conductor का लेंथ हो गया 20 सी एम। चलिए ले लिया मैं, दूसरा सवाल है ये 20 सी एम। conductor का लेंथ हो गया 20 सी एम। उसके बाद क्या कर रहा है, प्लेस्ड। पहला क्वेश्चन है पैरेलल, पैरेलल।